फीदी के साथ बदलते भरत की शाथ कि अ कि कि अ कि कि प्रशी उपत से आपमें भड़ता है, इंवेस्टमेंट चोटे शेरों में भी आये, आये को दुगना करने में ज़े ला में घुटा है नमस्कार आप देख रहे हैं दूरदाशन के सान विचारवे मर्शकारक्रम में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ अधती शर्मा हमारे देश भारत की बात करें तो हमारी जो ग्रामीन अर्थ विवस्था है उसका मुख्य आधार है क्रिशी और हमारे जो क्रिशक हैं उनकी मुख्य आई का साधन है खेती जी हाँ हमारे के सान कड़ी मेहनत करते हैं और सोना रूपी उपज उगाते हैं जी हाँ परदूशत नहीं होता है हमारे किसानों की बात करें तो उनके बीच जैव खेती काफी लोग प्रिय भी हो रही है और हमारी सरकार भी उन्हें और जादा प्रोच साहिद करने के लिए कई महत्वपून कदम उठा रही है और आज के हमारे इसकारिकरम में हम इन तमाम पहलों प पर बात करेंगे कि जैविखेती क्या है किस तरह से- और हमारे किसान के लिए मुनाफिकास आदा था स्तित हो सकती है और अगर हमारे किसान इसकी शुरुआत करना चाहते है इसे अपनाना चाहते हैं'dो उन्हें क्या कूछ करने की जरूरत है जी हाँ इनी पर आज हम करेंगे विचार विमर्श हमारे कारक्रम का जो विशय है वो रहेगा मुनाफी की जैविखेती जी हाँ कैसे कर सकते हैं मुनाफी की जैविखेती आज का हमारा ये कारक्रम इसी पर समर्पित है और इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स संस्थान के सस्य विज्ञान संभाग के प्रधान विज्ञानिक डॉक्टर वाईय शिवे जी भी जुड़े हुए है साथ ही आपको बता दे एक सभल किसान एक प्रगती शील किसान भी हमारे साथ मौझूद है भारत में जैवी खेती पुराने समय से की जा रही है पहनी क्रिशी के साथ साथ गौपालन किया जाता था यानि क्रिशी और गौपालन संयुक्त रूप से काफी लाबदा ही था लेकिन बढ़ती जन संध्या के कारण फसल उत्पातन बढ़ाने का दबाव बना जिसके कारण रासाइनी खेती का चलन बढ़ गया लेकिन अब एक बार फिर किसानों का रुझान जैवी खेती की ओर बढ़ा है इतना ही नहीं सरकार भी जैवी खेती को बढ़ावा देने के लिए भरपूर सहयोग कर रही है प्रधान मंत्रिशडी नरिंद्र मूदी के नित्रित्वों में सरकार ने जैवी खेती को बढ़ावा देने के लिए राश्ट्री स्तर पर अनेक योजनाय शुरूती है जिनके वांचित परिणाम आने वाले वर्षों में भार्दी ख्रिशी में दिखाई देने लगेंगे जैवी खेती को और्गेनिक फार्मिंग या बायो फार्मिंग भी कहा जाता है जैवी खेती एक ऐसी पद्धती है जिसमें रसाइनिक उर्वर को, रसाइनिक कीट नाश्ट को और रसाइनिक खर्पतवार नाश्टों की बजाए जवी खाद, केचुआ खाद, हरी खाद, जिवानों के टीके, समय के पोशक्तत्व प्रबंध हैं, समय के कीट प्रबंध हैं और मिश्रित खेती के उप्योग पर जोड़ दिया जाता है जवी खेती करने से ना सिर्फ भूमी की उर्वरा शक्ती लंबी समय तक बनी रहती हैं, बलकि पढ़्या वरन भी प्रदूशित नहीं होता साथ ही जवी खेती करने से भूमी की जल्धारन शम्ता भी बढ़ती हैं और भूमी से पानी का वाश्वी परन भी कम होता है इसके अलावा कृषी लागत घटने और उत्पात की गुणवत्ता बढ़ने से किसान को अधिक लाब भी मिलता है इनके साथ ही जेवी खेती करने से रसानी खात पर निर्भरता कम होने से लागत में कम लादी है और वसलों की उत्पातता में प्रिद्धी होती है इसके अलावा देश में आजवी अधिकतर खेती बारिश पर ही निर्भर है और वर्षा आधारित शेक्त्रों में जेवी खेती और भी अधिक फाहरी मन है जेवी खेती के लिए भूमी में जिवांश जैसे गोबती खात, वर्मी कमपोस्ट, जेव उर्वरक और हरी खात का उप्योग किया जाना आवशक है जेवी खेती अपना कर खिसान भूमी के शरण और दोहन को रोकने में योगदान दे सकते हैं इससे ना सेर्फ फसलों की उत्पादन लागत में कम ही आएगी, बल्कि किसानों को फसलों का उचित मूली भी मिलेगा इतना ही नहीं, जेवी खेती से वर्ष दोहजार बाइस दग किसानों की आमदनी को दोगुना करने के लक्षी को पाना भी संभव हो सकेगा तो देखिए आपने अभी एक खास रुपोर्ट जो की आधारित थी जेवी खेती के बारे में आपने विसरेत जानकारी तो हासल कर ली आईए इसी पर और जानकारियां हमारे विशेशाग्यों से भी हम अरज़ित कर लेते हैं सबसे पहले यहाँ पर रुप करना चाहूंगे मैं बंसल जी का आपसे जानना चाहूंगी कि जैवी खेती की जब हम बात करते हैं हमने रिपोर्ट में भी जानने की कोशिश की है उसमें पिस्तार से बताया गया है आपसे जानना चाहेंगे जब हम जैवी खेती की बात करते जैविक खेटी और जैविक खेटी को कई रूपों में हमारे किसान भाई लोग अपनाते हैं कुछ एरिया में कुछ जगेया रीजन्स में इसको नेटिको थीज भार्मिंग बोलते हैं कहीँ जीरो बजट नेचरल सेREE बंग कना बॉलते हैं कहीं परमकल्चर कहीं वैदिक farming. तो ये कई रूप हैं, लेकिन सब के मूल में एक ही चीज है, की रासाइनिक खादों और कीच नाचाओं के उप्योग के बिना जो कھیती की जाती है, वह जैविक खेती हैं. जे तो कीट नाशकों और जो रासाइनेक खादों के बिना खेती कर रहा है हमारे केसान उसे जैवे खेती कहते हैं कई रूप है इसके हमारे केसान इसे अपना सकते हैं और कई लाब भी इससे अरजित कर सकते हैं क्या है इसके लाब जान लेते हैं डॉक्टर शुवे आपर मौ यह और एक आते हैं सघ्जीन meow यह क्रोप रजटी करते तैंब इस खेक्षी करते हं विशेजकर इस खेक्षी के अंदर जो ऑंजारी twee ग्लारी शोर्किस होते हैं जाफिसवर्मीकंपोस्ट हे घ्रीन मैंटोर फ्यूंड मैंडीं अपनी यह इसके साथ जो हम एस हम ब shaping सारे एसे पानी फ्लोर्र है उनका भी यूजर कर सकते है तो इसके फाइदेश कोह हैं सबसे ज्यादेशहिए और इसके साथ साथ हमारे बाईक ऐस चिह मल यहक्ते अबर होगी तो क्योंकि दिया बिना सबसब बड़ा जो फाइदा है मिर्दा की इलबन सIGHT्टी अच्छी होती है और गरी कार्बन नगीडिन की चंपता बढ़ जाती है और जो हमारे जीवानूं है जो बी मितिक अंदर पाये जाते हैंSt के साद साद हमारे मैपर खोना मेर से बगाड़ा और बहुत बढ़ जाते हैं तो इस तरीक जोगा cat जो हमारे की परिसेतियां होती जैसे फिजी के ले किमी कल भाइक Games तो हम को शुदर जाती है तो जो उत्वाद पड़ा होता है उत्वात जो हमार इसके अंदर जो किसी तरीके chemical residue नहीं रहता है, तो बजार में उसका भाव अच्छा मिलता है, और इसके साथ-साथ जो भी खाने वाला है, वो भी स्वस्त रहता है, और परियावरन को भी हमारा अच्छा रहता है, परियावरन विसेज कर, जैसे मैं बताना चाहिए कि जो हमारी जैवी खेत है, इसके अंदर जो है, नाइट्रस ओक्साइड और सल्फर डाय ओक्साइड का एमिशन भी कम होता है, तो इस तरीके से हमारा परियावरन भी स्रक्षित रहता है, मिट्टी भी स्रक्षित रहती है, और जो पैदा करने वाले उनको मनाफ़ा भी अच्छा होता है, और दूस हमारी उपज का सेवन कर रहे हैं, उनके स्वास के लिए भी काफी अच्छी है, हमारी खेत की मिट्टी का स्वास अच्छा बना रहता है, और हमारा जो परियावरन है, वो भी प्रदूशत नहीं होता है, परियावरन के लिए भी बहुत अच्छी मानी जाती है जैवे खेती ताकि बाकी जो हमारे किसान आज जा हमारा कारक्रम देख रहे हैं वो भी उनसे प्रेरित हो सकें तो सत्यवान जी सबसे पहला प्रशन तो आपसे यही रहेगा कि आपने जैविक खेती करने की कब सोची और क्यूं सोची जैविक खेती हम 2012 में करुक छेतर गुर्कुल में मैं गया था तो वहाँ पे एक प्रोग्राम था पालेकर जी का और देवर्द जी आचारी देवर्द जी जो आज गुजरात के राजयपाल हैं वो अपने जो है वहाँ पर एक प्रोग्राम था मैंने वो देख्या तो उससे में बहुत प्रेरित हुआ और हम दिल्ली के किसान है तो दिल्ली सबसे बड़ी मार्केट है तो कुछ लोगों ने भी हमारे को बताया भी हमारे को जैविक गें चाहिए धान चाहिए या सबजी चाहिए तो इस तरह से जो ना फिर हमने आज आने आड़ा समय जैविक काई है और इसमें जो है जैविक खेती की परिवाशा अगर दोलैन में कहें तो जीवों के लिए जीवानों दवारा प्राकर्ति गटकों की साहिता से की जाने वाली किर्शी को ही जीवनदाइनी किर्शी कहते हैं, खेती कहते हैं और इससे हमने आज जो है हम जैसे अब प्याज लगाने लग रहे हैं अभी इस नसलगी, शाइवाल और गीर नसलगी गाएं हैं, उनी से हमने गोबर गैस प्लांट लगा रख्या है उनी से उमारी जो सलरी है उसी का जैसे हमने गणना लगा रख्या, नहीं मनें एक मोडल तयार किया है, गणने को मील में बेचते हैं तो गन्ना बैठता है एक से सवालाग रुपे का, उसी गन्ने को अगर हम जूस वाले को बेजते हैं तो गन्ने की डबल हो जाती है, हम 600 रुपे काउंटल देते हैं तो हो जाता डाइलाग रुपे का, उसी गन्ने को अगर किशान जूस निकाल के जैसे हमने दस पेड निम्ब तोड़ते हैं उसी के सामने हम पुदीना तोड़के उसकी संतुष्टी करते हैं जब एक गराग की संतुष्टी करेंगे तो दस गराग वही के बना के देगा और आठ से सात लाक रुपे गाई के कड़ बैठता अगर जूस में कोई निकाल दे तो और उसी का जो गोड़ा है उसी का पत्ता है उसी से हम अपने गाएं का काम चलाते हैं और उसी जो हड़का गन्ना बज जाता है उसी का रस निकालके जीवामरत भी हम उसी से बनाते हैं और उसी को अपने गाएं के दलिया में डालके गाएं को खिलाते हैं तो हमारा जीरो बजट है और उसी गन्ने से एक और उसी गन्य से हमने शिर्का तयार किया एक कवंटल गन्य में लगभग 50 किलोरस निकलता है उसी शिर्के को हमने 100 पे लिटर अपने फार्म पे बेच्चा तो एक कवंटल गन्य हमने इस तरह से 5,000 रुपे का बेच्चा इस तरह से किसान जो ना उसमें अपनी आए दून है कि वो बता रहे हैं अपना अनुभव साजा कर रहे हैं कि किस तरह से उन्होंने जैवे खेती को अपनाया है और जीरो बजट फार्मिंग यहां पर कर रहे हैं लागत काफी कम है और अच्छा मुनाफ़ा अर्जित कर रहे हैं आप लोग भी इस तरह अपने आपको सोर बत करें किटे टो तरफब में जैवे खेती कर रहे हुए है हमारे केसान कजान कफि अशब में अगर हमारे यहां दो तरह का सर्टिफिकेशन है एक है थर्ड पार्टी सर्टिफिकेशन जो की एक्सपोर्ट मार्केट के लिए है और एक है पार्टिसिपेटरी गारंटी सिस्टम जो घरेलू मार्केट के लिए है और दोनों सार्टिफिकेशन में हमारा करीब 28 लाक हेक्टेर एरिया प्रमानित है जैविक खेती में लेकिन अगर मैं चेत्रफल के इसाब से पर्सेंटेश टम से में बात करूँ तो खेती का जितना एरिया है देश में उसका करीब दो प्रिश्वत एरिया जैविक खेती में परमाणी करण में आ चुका है और जहां तक किसानों का नंबर के बारे में बात करें तो वर्ड में हमारा भारत नंबर एक पर है और करीब 25 लाग किसान आज जैविक खेती से जुड़ चुके हैं जी और हम उमीद करते हैं कि दीरे दीरे जो ये संख्या है और भी जादा बढ़ते जाएगे और हमारे जादा से जादा किसान जो है जैविक खेती की ओर बढ़ते जाएंगे इससे हमारे किसान किस तरह से लाभानवेत हो रहे हैं और किस तरह से और ज़ादा जैविक खेती की ओर बढ़ रहे हैं इस पर आप क्या कहना चाहेंगे देखी आपके सवाल को मैं दो भागा में उत्तर देना चाहूंगा एक है कि भारत सरकार और राजे सरकारों की नीतियां और दूसरा इसकीम्स जहां तक भारत सरकार की एक national organic policy है जिसके तहत ये लक्ष निर्दारित किया गया है कि आने वाले समय में 2025 तक 10% area खेती का area जो है वो organic दूसरा इसके साथ में 2017 में एक agriculture export policy आई थी और जिसमें ये प्रावधन किया गया कि जैविक उत्पात का निर्यात में कोई भी किसी भी तरह का restrictions नहीं होगा तो इससे जैविक उत्पातन या जैविक खेती की तरफ आगे बढ़ने में किसानों को काफी मदद मिलेगी क्योंकि कभी-कभी देश की खादे आपूर्ती करने के लिए कुछ restrictions लगे रहते हैं लेकिन export में इस तरह का कोई भी restrictions कोवर्मेंट ने 2017 की policy में वटा दिया था इसी तरह से राजस्तर पर 13 राजसरकारें हैं आज की डेट में जिनोंने अपनी जैविक खेती की नीती निद्धारित कर दी है और बाकी राज्य भी इस और अग्रिसर हैं जहां तक इसकीम का सवाल है भारस सरकार की तीन-चार योजना हैं जिसके माध्यम से किसान भाई लोग फाइदा उठा सकते हैं पहली उसमें स्कीम है परमपरागरत करशी विकास योजना तीन साल के लिए किसी किसान भाई को उससे फायदा मिलता है अगर मूल रूप में बताएं तो इसमें चार-पांच कंपोनेंट हैं इस स्कीम के एक है cluster formation किया जाता है जिसमें 20 किसानों का समू बनाया जाता है और 20 किसानों के समू से इस तरह से 25 जो समू होते हैं उनके उपर एक FPO या एक बड़ा cluster बनाया जाता है दूसरा है certification चुकि बिना certification के लिए जैविक उत्पात का सही रेट मिलना थोड़ा किसान के लिए मुश्किल होता है तो उसके certification का उसमें एक प्राबधान है और सबसे बड़ा जो 60% से ज़्यादा जो प्राबधान है वो है direct benefit transfer के द्वारा organic input खरीदने के लिए और organic input infrastructure on farm बनाने के लिए किसान को दिया जाता है तो इसमें पूरे तीन सालों में 50,000 रुपे प्रती हेक्टियर के हिसाब से किसानों को लाब मिलता है दूसरी जो scheme है वो है mission organic value chain for north eastern region वो सारे भारत देश में नहीं है वर north eastern area में चुकि काफी area default organic area है तो वहाँ पर marketing और value addition को बढ़ावा देने के लिए इस scheme का सुवारम 2016 में किया गया उसके अलाबा अभी recently इसमें कुछ और scheme add की गई है जैसे भारती है पराकृतिक किसी पद्धती योजना जिसमें certification को बहुत ज़्यादा और value addition और marketing को हम प्रोशान दे रहे हैं और उसके साथ की साथ में जो certification की कुछ area जो default organic area है उनको भी हम certification के फोर्ड में लाने के लिए और किसानों को मदद पहुचाने के लिए ये सारी योजना जो है किसानों को जैविक खेती में अग्रिसर करने के लिए बहुत फाइदेमंद होती है जे तो सरकार की ये जो पहल है सरकार के जो ये प्रयास हम कह सकते हैं कि हमारे किसानों के लिए काफी फाइदेमंद साबित हो सकते हैं कि उसके बारे में थोड़ी बार जानकारी जरूर अर्जित कर लें। जरूर जानकारी जा सकती है कि नियुज पेपर में हैं। जहां करना चाहते हैं सबसे पहले जो है जो भी आपके डॉबलप्मेंट अग्रिकल्चर से रिलेटिड किर्श्चि विज्ञान केंद्रिया हो सकता है डिस्टिक अग्रिकल्चर ऑफीचर या उससे छोटे अधीकारी जो भी खेती की जानकरी देने गाउं में आते हैं उनसे किसान भी किसान भी जागरूफ हैं और कर भी रहे हैं ठो उसके लिए जरूरी है कि पहले जानकरी ले कंद्रह में और सब्सक्राइक करें जो इस ररीके से चैट्र उब बांसमती धान की जरूरत है या सब्जीयों की जरूरत है जिए जो बाजार में अची मांग बनी हुए है उसको देखते हुए उसको जो उगाएं और उगाने के लिए जैसे तीन साल का टांजिस्ट मिरियड होता है तो लगबग जो है मतलब जैसे इस साल सुरू कर रहे हैं त तीन साल तक जो है उसको और गनिक प्रोड़क्त नहीं बेच सकते हैं तो उसको जो ऐसे मार्केट में बेच हैं लेकिन जो भी उसके नियामक बनाए हो गये हैं जो भी हमारे हमारे लिए जो है इस्टिंडर्स बनाए गये होते हैं उनको फोलो करने की ज़रूरत होती है कि कि जो डिस्टेंस मेंटेन करना है परमपरगत खेती से और गनिक खेती के बीच में कितनी दूरी होनी चाहिए और उसके साथ-साथ कौन-कौन से हमें इंपुट यूज करने है न्यूट्य जैसे कि मैं बताना चाहूंगा जैसे कि भूसी जैसे धान की बात लें जैसे बहुत अच्छा गुनाफ़क खिसान कमा सकते हैं जो अधिक पैदावार देने वाली किसमें उनकी डिमांड और गनिक इतनी नहीं इस तरीके से यह चीज को ध्यान को रखते हो उसी किस्म को चुन चुनने के बाद में फिर उसकी जो सच करियाए है जो ओर गनिक पद new klaar करें लिफिंग को करें तो इस तरीके से किसी भी मनलग सवचल को लेने से पहले समझने की जरूर्त है मार항 बांट को समझने की जरूर्त है ऑर उसके बाद जो है फिर जो सच करिया WOW還有 नाने की जरूरत तुछ इस तरीके से ज़ो है, आज़कर हर जगे, मरदा जगे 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 ज़ो इन्फ़्मेशन दी जा रही है, तेली विजन के माधहम से बी जा रही है, ने आट पहों किसानों को, किसान भाहिए आप आगे आईヤ ये, जैवे खेती को अपनाईए, जानकरी कटा करिए, समझीए और उसको आगए बढ़ा के कोशिच करें, अच्छा जो खादान उत्पादन करें, जिनकी डिमांड है उनको दें, भवता करें। आप उनका भी रुक कर सकते हैं, सत्यवान जी भी एक बहुत बड़ा उधारन है कि वो जैवे खेती को अपना करके इतना अच्छा मुनाफ़ा अर्जित कर रहे हैं। किसान खगई जाना खगई की बाशा किसान की बाशा की बाशा को अच्छी तरह समझता है तो उन्होंने जो किसान अच्छा कर रहे हैं के पास जाना चाहिए। जो कमियां हैं, किस तरह से उन्होंने हमने जैसे तुर्टियां पहले जेली है तो वो उनसे अच्छी तरह से समझ सकता है तो वहां पे बिल्कुल ठीक हाड़ाक शाब ने जो मोडल तयार किया किशान ने उसके पास जाके ट्रेनिंग या एक-दो दिन वहां रहे देखे किस त जिवानों की मातरा उसमें जो हमने कई बार पुस्सा से भी हम लेके आए हैं चाहिए रजॉक्ट वेक्टर है या और भी जिवानों है ट्राईकोडरमा है शूडोमिनास है या वेम है और भी कल्चर है तो वो लिया करके हमने पहले जमीन को जीवित करना पड़ेगा जो हमने chemical से बिलकुल जिवानों को मार दिया अब जो जमीन हमारे यहां इसमें जो है खेत में अब इतने केंचवे आ जाते हैं बारिस होती है तब और एक गंटे में मेरे खेत का पाणी सारा जमीन के पेट में चला जाता है क्योंकि केंचवा ज्यादा होने से उसमें बहुत ज्यादा जो है होल है और उसमें नमी भी खतम नहीं होती कारबन अच्छा जमीन का तो इसमें जो है किसान जो है पहले जमीन का स्वास्ते ठीक करें उसके साथ साथ मैं कहता हूँ मार्केटिंग मार्केटिंग जब तक किसान ने कसी उठाई है किसान नहीं बचेगा किसान ने तराज उठाने वाड़ा दो घंटे में डबल करता है किसान को वही प्रोजेक्टे 6 महीने लग जाते हैं और मोसम की मार भी जेलनी पड़ती है तो क्यों ना वो खाने वाड़ा और किसान आमने सामने होगा तो दोनों को फाइदा होगा तो बिलकुल हमारे किसानों के लिए जैवे खेती काफी फाइदे मंद साबित हो सकती है लेकिन आपको थोड़ी बहुत तैयारियां यहाँ पर करने की जरूरत है जिसका जिक्र अभी हमारे प्रगती शील किसान सत्यवान जी ने यहाँ पर किया है और ऐसी ही जानकारियां हमा हमारे विशेश्याग्यों से हमर्जित करते रहेंगे चर्चा को आगे बढ़ाएंगे लेकिन एक छोटी सी ब्रेक की बाद कई मजा आए देखते रहे हैं हमारा कारक्रों विचार विमार शोबने रहिए दूरदाशन के सांद पर बीमारियों से कैसे बचेगी फसल मुवेश्यों की मुश्किलों का क्या है हल कहां से लाएं बीट कितनी लगेगी खाद किसानों के हर फोन का विशेशक्यत देंगे जवाब देखिए हेलो किसान लाइफ सुमबार से शुक्रवार शाम छे बजे ब्रेक बाद उरदाशन के सांद के खास कारक्रों वचारवे मर्श में आप सभी का फिर से स्वागत है आज हम मच जर्चा कर रहे हैं मुनाफे की जैवे खेती के बारे में जी हाँ जैवे खेती अपना कर हमारे किसान अपना मुनाफा किस तरह से बढ़ा सकते हैं इस पर आज हम विसरत चर्चा कर रहे हैं अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे लेकिन उससे पहले आएए एक और खास रिपोर्ट पढ़ना सकते हैं बदलता पल्यावरन घेतों की कम गोती उप जाओ शमता छोटी जोत रासानिक उर्वर को और कीट नाश को फफुन्द नाश को वगर्पतवा नाश को का अन्दा धुन उप्योग क्रिशी के सामने एक चुनाती है उप्भुकताओं के बीच खाधी पदार्थों को लेकर जागरुकता और स्वास्थी के उच्छी माब दंडों ने लोगों को जैविक खाधी पदार्थों की तरफ आकर्शिक किया है ऐसे में किसानों के लिए जैविक खेदी करना मुनाफी का सौधा साबित हो जतता है रहते हैं और ये दूसरे के पूरक तो होते ही है साथ ही पौदों की बड़वार के लिए पोशक तत्व भी उपलग्द करवाते हैं जविक खेदी में किसानों को फसलों की ऐसी किस्वों का चैयन करना चाहिए जो चलवायों शेक्त्रों और मिट्टी के अनकूल हो इसके साथ ही ये किसमें कीट और रुगों की प्रतिलोंधी शम्ता वाली भी होनी शाहिए किसान पसलों के बीच और रोपन सामगरी उन संस्थाओं से ले जो ये प्रमान दे कि वे जैविक पद्रती से विक्सित किये कहे हैं जैविक हेती में खर्पतबारों की उप्धाम के लिए मिट्टी में नमी को सन्नक्षित रखने और मिट्टी में कार्बनिक अव्शिशों को विगटित करने में पलवार बहुत प्रभावी है राश्ट्रे जैविक उत्पादन मानक के मान दन्डों के अनुसार पौधों में पोशन के लिए बायो गेस लडी, गुबर की खार, कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, फसल अव्शेश या किसी भी सुरक्षित जैविक स्रोत का व्योग फायदी मन्द होता है जैविक खेती में जैव उर्वर्कों का व्योग भी लाबकारी रहता है जैविक खेती में फसल चक्र का भी काफी महत्व है इसमें एक ही फसल को बार-बार नहीं लेना चाहिए जैविक खेदी में फवारा ये टपक सीचाही विदी से सीचाही करने पर फसलो की पैदावार अच्छी होती है क्योंकि जितने पानी की आवशकता होती है उतना पानी देने से पोशकतत्वों का शरण नहीं होता पलवार के साथ सुश्मस निशाय देने से इसमें फसलों की ओपज और उत्पादक्ता में भी बड़ोत भी होती है तो देखी अभी आपने एक और खास रिपोर्ट आईए इसी के साथ हमारी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं और यहाँ पर मैं रुक करना चाहूंगी बंसल जी का बंसल जी जब हम बात करते हैं जैविख खेती की कई तरह की तैयारियां यहाँ पर करने की जरूरत हो जाती है हमारे किसानों को और हमारे ऐसे में कृशी जो वेग्यानिक हैं जो आपका केंद्र है उसकी भी भूमिका काफी एहम हो जाती है कि हमारे किसानों को और भी ज़ादा जागरू किया जा सके तो आपके केंद्र के अगर हम बात करें तो किस तरह के प्रशिक्शन कारिकरम आयोजित किया जाते हैं हमारे किसानों को और भी ज़ादा प्रोच साहित करने के लिए लेकि राश्टिक जब एक खेदी केंद्र की जो activities हैं उसके बारे में थोड़ा सा मैं प्रकास डलना चाहूँगा किसान भाईयों को जागरूप कराना चाहूँगा इसके बारे में तीन चार में एक्टिविटीज हैं एक तो हम किसान भाईयों के लिए एक demonstration या प्रसेक्शन कारकरम करते हैं बाकी जो organic promoter या manager होते हैं उनके लिए हम एक 30 days का 30 दिन का एक certificate course है जिसमें organic input management है certification है quality control है supply chain management है इन सब चीजों के बारे में training दी जाती है और intern वो जो unemployed youth जो होते हैं जो इस सारी चीजों से जब जानकारी प्राप्त करने के बाद में वो किसान भाई लोगों को help कर सकते हैं कि certification में किस तरह से काम किया जाता है quality control किस तरह से किया जाता है और organic input management किस तरह से किया जाता है उसके साथ की साथ में हमारा center जो है वो bio fertilizers और organic fertilizers जो fertilizer control order में हैं उनके quality उनकी गुडवत्ता को चेक करने के लिए भी काम करता है उसकी लेब जहां तक आपने किसानों के perfection या हमारे तरफ से किसानों को जो जैविक खेती करने के लिए बहुत सारे जो किसान भाई लोग अपने farm level पे ही input बना सकते हैं जैसे कि जीवामरत जैसे हमारे प्रगतिश् पोश्ट है और सार्टिफिकेशन की क्या प्रोसेस है तो उसके लिए हमने किसान भाईयों की सहयता के लिए एक जैविक खेती सहयक पुस्तिका हिंदी में और English में दोनों वर्जन्स में वह हमारे जैविक खेती केंद्र राश्टी जैविक खेती केंद्र की website पर करते हैं और इसमें सारे जितने भी और गैनिक इंपोट्स जो किसान भाईयोग अपने फार्म लेवल पर बना सकते हैं जैसे कि मैं फिर दुबारा से रिपीट करूंगा जीव अमरत है बीज अमरत है नीमास्त्र है अमरित मिट्टी है वर्मी कंपोस्ट है नाडव कंपोस् जैविक खेती पोर्टल से किस तरह से डारेक्ट मार्केटिंग कर सकते हैं किसान भाई लो अपने जैविक उत्पादन का उन सब के बारे में एक सूच में जानकरी पुस्तिका में दी हुई है और इस पुस्तिका को हमने सारे इस्टेट गवर्मेंट्स को भी सर्कुलेट कि लिए और हमारे किसान भी इससे जुड़ रहे हैं और लाफानवित हो रहे हैं और अन्य किसानों को भी प्रेरित कर रहे हैं लेकिन जब हम जैविक खेती करते हैं तो कई तरह की बाते हैं जो हमें मालूम होनी चाहिए जानकारियां हमारे पास होनी चाहिए ऐसे में जो है डाल वाली फसल लेनी चाहिए या हम सबजी उगा रहे हैं सबजी उगाने के बात में कोई आइसी फसल लें जिसमें कम पानी की जरूद पड़े तो इस तरीके से हमको फसल चक्र अपनाने की जरूद पड़ती है और यह भी है इसके साथ साथ फसल चक्र के साथ इंटर कोप जो हम कहते हैं मिशित खेती वह भी हमको करनी चाहिए एक लाइन के लिए कहते हैं कि आप जो है ग्याहों की चार लाइन लगाए एक चने लाइन लगादी जिये तो इस तरीखे से हिंटर को पिंग मिक्स्ट कोपी भी करते हैं और फसäl फुसाल चेकर का अपनाने की जरुत पढ़ती है एको और जिस पहुंआ के लिकिया जेसा ऐसान कस की जैसे घिए से बहुत से आपना की खेटी करना चाहतेहं श्कनाइक लाकिन Bücksme जैसे बास्मति दान हमने काटा तो हम जो चना ले ले मसूर ले मटल ले ले इस तरीके से फसल को लगाए यह ऐसा ना करें दान ग्यों का फसल चकर अपनाएंगे तो हमारी की मिट्टी की उर्वदता सकती जो इतनी मैंटेन नहीं होगी उसके इंदर जो है यह फिर ऐसे भी कर जागते हैं यह हम दान का फसल चकरी आपनाना चाहते हैं तो इस चीजरा में हमारी इस चीज रही परच करता है जो लगए थाकि हम जो है मिटी की उर्वरता सक Supreme बढ़ाने के लिए कोई एक कम अबदी वाली किसम है उसको लगा सकें और उसको मितिके अंदर ही मिला सकें, फलियां तोडने के बाद कि अफ। मिला दें तो फसल चक्र का बहुत ही बड़ा मैत है और हमारे डिफरेंट जो किसी विज्ञान केंद रहे हैं या हमारे किसी विश्विद्याले हैं उनके इंदर इस तरीके से बताया भी जाता है कि और गनिक फार्मिंग यही करना चाहते हैं तो फसल चक्र को जरूर अपनाए और फसल चक्र को अपनाने से जो मिर्दा का स्वास भी अच्छा रहेगा और इसके साथ साथ जो हमको जो निर्भरता होती है दूसरी चीजों पर बाहर से लाने की वो भी कम जरूत पड़ेगी जैसे कि सत्यवान जी यहाँ पर कर रहे हैं कि उन्हें बाहर से कुछ लाने की जरूरत नहीं होती सभी अपने जो एक मॉडल उन्होंने तयार किया है उसी से वो अर्जित कर लेते हैं क्या कहना चाहेंगे सत्यवान जी इस पर आप हाँ जैसे हमने गन्ना और प्याज दोनुँ चीज़ लगाई हैं हम प्याज निकाल लेंगे फटा फटा उसमें मूंग लगा देंगे और मूंग को हम आथ से तड़वा लेते हैं 50% लेवर से तो हमारे दाड़ भी मिल गी और उसके अवसे से उसी में मिला देते हैं तो उस नाइट्रोजन पीएच भी उसका मेंटन होता है तो हमें हरी खाद का भी उपयोग कर लेना चाहिए और इस तरह से पहले किसान स्वालम भी था किसान तब बजार में जाता था जब उसको लोहा और नमक दो चीज उसके पास नहीं थी नहीं तो कपड़े भी हम अहाथ से अपने चर्खे से कात के और गन्ना गुड़ सबजी दूद सबकुछ हमारा अपना होता था तो किसान स्वालम भी था प्रालम भी हो गया तो कि बीज कमपनिया पहले उसकी जेव काट लेती हैं अब मेरा बीज से लेकर लाश्ट तक मेरा अपना काम नरसरी मेरी अपनी है बीज मेरा अपना है मार्केट मेरी अपनी है तो तब ही किसान बचेगा जो में सारी चीज खुद की होंगी जी ब्लकुल तो देखें बहुत ही अच्छी बात यहां पर कही है कि हमारे किसान स्वावलंबी हों शुरुवाद से लेकर अंध तक हर जो कदम होता है पूरी जो प्रक्रिया होती है वो अग हमारे खेतों से ही हमें मिल सकती है और हमारे जो किसान भाई हैं वो इस तरीगे को अपना कर अच्छी आमदनी भी अर्चित कर रहे हैं आप भी कर सकते हैं बस आपको यहां पर जाकरुक होने की जरूरत है और उस जाकरुकता को हमारे विशेश अगय आप तक जरूर फैला रहे हैं बढ़ते हैं आगे बंसर जी आपसे जानना चाहेंगे कि जैसे डॉक्टर शेवे ने कहा कि फसल चक्रपनाना बहुत जरूरी है सत्यवान जी ने कहा कि अपने खेट से ही हम खाद अपने खेटों में डालें और तमाम बीज वगरा जो है वो खेटों से ही तयार कर लें लेकिन काई किसान ऐसे हैं जो अपने खेटों में ऐसा नहीं करते हैं तो ऐसे में किस तरह के बीज लें किस तरह की किसमे लें जब जैवे खेटी कर रहे हैं इस पर आप क्या कहना चाहेंगे जैविक खेती में जो किस तरह की फसल हम उगा सकते हैं उसके बारे में मैं कहना चाहूँगा कि एग्रो क्लाइमेटिक जो जिस रीजन में आपका एरिया आता है उसमें चाहें जैविक खेती हो या कन्वेंशनल फार्मिंग हो जो कन्वेंशनल फार्मिंग में जिस तरह के फस पहली फसल के लिए खाना होते हैं तो क्या हम कहए सकते हैं जैसे की आज की समय की बहुत बड़ी समसिया है पराली प्रबंधन लोग उसे जला देते हैं ठیट में ही वो तो ये और भी जादा हमारी खेत की मिट्टी के लिए फाइदे मंद होगा। कुछ आप जीवानु जो है उसमें डाल सकते हैं जैसे कि हमारा पूसा इस्टिटूट ने एक वेश डिकमपोजर बनाया है उसको भी डाल सकते हैं उसमें और साथ की साथ में जीवामरत अभी जीवामरत का भी इस्तेमाल करने से उसका डिकमपोजिशन रेट बढ़ जाता है तो किसान भाई लोग इन सब जो लोकल फॉर्मुलेशन से हैं इनका यूज करके और उसको फसल अफसेश को वही की वही इस्तेमाल किया जा सकता है मैं जोड़ना चाहूँ है जैसे फसल अफसेश है देखिए पोटास की जो है 90% मातरा लगवग यह समझ लीजी 80-90% हमारे जो अफसेश के अंदर ही रहती है और यदि हम मिटी के अंदर उसको मिलाएंगे रखेंगे तो हमें जो पोटास की अलग से देने की जरूत पड़त हैं तो जितने भी अफसेश हैं यदि हम मिटी के अंदर ही रखें उनको मिलाएं जैसे की बंसलता आपने बताया है तो हमारी निर्भरता है दूसरे जो पोटाक तत्वों को बाहर से लियाने की ऑर्गनिक फार्मिंग के अंदर भी जैवी खेती के अंदर भी वह कम हो जाए है और आज कल जो सेल्लोटिक डिकंपोजिंग बैक्टीरिया फंजाई और उनके कॉंबिनेशन बायो फिल्म माइको कंसूर्टिया भी आ रहे हैं जो बहुत जल्दी बायो डिग्रेट करते हैं तो उस तरीके से उनको भी डालें और जिस तरीके से डालने की जो पद्धती बताई जाती है उसी के नुसार डालेंगे जल्दी अच्छा डिकंपोजिशन होगा किसी भी रेजिदू का और यह एक पुसतत्त प्रबंदन की जो प्रिनाली भी है और गनिक खेती के अंदर जेविक खेती के अंदर की जो भी रेशिदू है हम उसको रिशाइक्ल करें बा बहुत बड़ा मेःत है और इसका विसेश का जैविक खेती में और भी बढ़ गना सकते हैं सथिवान जी आप क्या कहना चाहेंगे अ संधर में उसी में हम अवसेस्टों को 50% मिला देते हैं और जैसे डाकशाम ने बताया ना तो उसमें हम e decompose की जरूत है तो नहीं भी पड़ती क्योंकि वह सलरी में ही इतने बैक्टेरिया होते हैं उसी को काट मार के अच्छे से मिला दो तो वह बहुत जल्दी तयार खा दो जाता रूसमें जो गाएं जिसके पास है ना तो मैं कहता हूं गाएं के गोबर में सब कुछ है बैक्टेरिय जाते हैं और जैसे डाक साब ने बिल्कुर ठीक काया कि फसल चक्र मैं तीन यह चार साल में गेंबोता हूं जिस खेत में आम ने आपकी बार मटर लगा रखिए अगले बार उसमें प्याज लगाँगा उसके बार मैं फिर मैं उसमें गेंबगता हर भी साइड की जरूत ही पड़ती क्योंकि खर्पतवार उसमें होती है नहीं यह सबसे बड़ी जो ना समस्या है खर्पतवार की तो इस तरह से फसल चक्र और गेऊं बहुत ही हलके में जैसे ज्यादा उसको जरूत नहीं पड़ती वो तैयार हो जाते हैं हर साल जिसमें गेऊं उदान करेंगे तो उस जमीन भी मतलव रूरा सकती उसकी कमजोर हो जाती है तो इससे ये भी जरूरी है फसल चक्र अपनाना बहुत ही जरूरी है जी तो पोशक तत्वों का प्रबंधन किस तरह से करना है और फसल चक्र कितना लाबकारी साबित हो जाता है जैविक खेती करते समय ये अभी हमारे जो प्रकिति शील किसान है उन्होंने इसके बारे में जानका रहे दी इसके साथ बढ़ते हैं बंसल जी जानना चाहेंगे जैविक खादों के हम बात कर रहे हैं यहाँ पर जैसे गोबर की खाद हो गई इपोशक तत्वों का अगर हम प्रबंधन अपने खेत में ही कर देते हैं तो वो भी एक खाद के रूप में तयार हो जाता है कौन-कौन सी जैविक खाद हैं जो हमारे किसान इस्तिमाल कर सकते हैं और उन्हें तयार करने के लिए क्या तरीके अपनाने चाहिए जैसे मैंने आपको किसान भाई लोगों को पहले अपने वक्तेव में बताया जैविक खाद में आपका वर्मी अक्पोस्ट है जैसे केंचौ खाद जिसको बोलते है नाड़िप कम पोस्ट है फार्मियाड मैनियूर है और फिर उसके बाद में एक जो फोस्पोरस की जिसमें कमी होती है तो फॉस्वेट रिच और गैनिक मैनियोर भी किसान भाई लोग अपनी लेवल पर बना सकते हैं उसके साथ की साथ में जैसे मैंने पहले भी कहा है कि जीवामरत जो गाय के गोबर गाय के मूत्र और गोड़ से बहुत सारी चीज जो है गाय आधारित खेती आप मान सकते हैं कि जैविक खेती कुछ बहुत हद तक गाय पर आधारित है तो अगर आप देशी गाय का गोबर गाय मूत्र और गोड़ और दाल का आटा इन सब को मिश्ट करके जीवामरत बीजामरत है आपका पंचगव्य है अमरित माटी है अमर वीदी के बारे में जहां तक सवाल है मैंने आपको बताया है कि हमारे राष्टी जैविक खेती केंसे हमने जैविक खेती साहेक पुस्तिका एक निकाली हुई है और जिसमें इन सब लोकल फॉर्मूलेशन को बनाने का तरीका भी दिया गया है इसके साथ की साथ में मैं एक और चीज़ यहां पर एड़ करना चाहूंगा, कि हमारे देश में अभी एक रिसेंटली, 2017 में Central Institute of Post Harvest Engineering and Technology लोधियाना ने एक स्टड़ी की थी, और उसमें ये पता चला था कि 67, मता 60 मिलियन टन फूड वेस्ट होता है हमारे देश में हर साल, और अगर ये 67 मिलियन टन को हम जै जैविक खेती की तरफ हमारे और किसान इस से जुड़ जाएंगे और इसको हम कहते हैं कि हम वेस्ट टू वेल्थ, और इसके भी वही तरीके हैं जैसे कि आप कहीं पर भी इसको कमपोस्टिंग के तरीके अपनाएं, और ये सारा जितना वेस्टेज है आपका, ये इसमें ज जैटो वेक्टर है, फॉस्टेट वेक्टिरिया है, पुटास मोबलाइजिंग वेक्टिरिया है, तो ये सारे जैविक उर्वरक भी किसान भाई लोग अपने खेत में, क्योंकि जैविक खादों के ज्यादा इस्थेमाल से हमारे मिट्टी में, जो जीवाणों की संख्या है वो बहुत ना के बराबर हो गई है, तो उनको भी इंटर्डीस करने की जरूत है, जिससे की मिट्टी जो है, जीवित हो जाए, और उसमें जो न्यूट्रियंट रिसाइक्लिंग होती है, उसकी वो साइकल, जैसो नाइट्रोजन फिक्सेशन साइकल है, कारवन कंटेंट पर अच्छी होगी, तो हमारी जो उपज है, वो भी काफी अच्छी गुनवत्ता वाली हमें अर्जित हो सकती है, और उसका अच्छा दाम भी हम कमा सकते हैं, और ऐसे में जैसे की बंसल जी ने अब बेजिक रखिया कि हमारे जो पशु पालक हैं, वो तो जैविक खेती की और बढ़ी सकते हैं, गौपालन आप कर रहे हैं, गोबर है आपके पास, उसकी खाद तयार कीजिए, उसके कई उत्पाद आप तयार कर सकते हैं, जैविक खेती को आप बहुत ही कम लागत में शुरू करके इसे अपने लिए काफी मुनाफे का सौदा बना सकते हैं, इसमें रसाइनों का इस्तेमाल तो यहां पर कर नहीं रहे हैं, देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि कीत और भीमारियां आती हैं, लेकिन इतनी नहीं आती हैं, जैविक खेती के अंदर जितनी जो परंपरगत खेती के अंदर आती हैं, हम पिछले करीब 15-16 साल से दान ग्यों की फदल चकर की खेती कर रहे हैं, फूसर अस्तान में और गूनिक तरीके से, और उसमें हम जो है, ग्रीन मैनियो निंग के लिए धेंचा भी लगाते हैं, तो हमने यह देखा की, जो हमारी वांस्मति ध्दान, जो हम ऑर्गनिक ली करते हैं, उसके अंदर जो हमारे मित्र कीत ह जो भी हमारे कीट आते हैं जैसे हमारे इस्टेंबोरर वगरा है या हमारे दूसरे और कीड़े आते हैं तो उनको खा लेती है उनको बढ़ने नहीं देती है हमारे मित्र कीट हैं उनकी आधे होती है और कोब्यायर को खात लन सभीने कीड़े वह रखने कीड़े चालते हैंD लूसरे से और किसी अधिन बड़े को बीरेते हैं ऺजाते हैं फासल के अपना अएगे अधिक नहीं आएंगे प्याज के बाद में मूंग लगाएंगे इस तरीके से फसल चक्र अपनाते हैं तो उस तरीके से जो एक तरीके के इंसेक पैस्ट होते हैं वो नहीं मिती के अंदर रहते हैं उनका साइकल ब्रैक हो जाती है और गनिक का फंडामेंटल ही है कि हम फसल चक्र अपनाएं ताकि हमा और उनको फिर उबाल के डाल सकते हैं और बहुत से फॉर्मलेशन से आते हैं सीट टीटमेंट वगर आज़ा टाइकोडर्मा से जो जरूर करें सीट टीटमेंट जो है तो बीमारियां काम आती है जो भी हमारी मिट्टी जैविखेती अपनाने का एक फायदा ये भी हम कह सकते हैं कि रोग और कीट काफी कम रहते हैं और उससे हमारी जो दवाओं का खर्च है वो तो बिल्कुल खत्मी हो जाता है बिल्कुल इसमें हमारे दोनों और विशेशग्यों की राय हम शामिल करेंगे ये लेके एक छोटे से ब्रेक के बाद आप कहीं मर जाए देखते रहे हमारा कारक्रों विचारवे मर्श और बनी रहे दूर दाशन के सान पर ये काम्याबी है अनदाता की ये कहानी है खेत और खलिहानों की कैसे करें अपने पशू की देख भाल जानिए गाउं-गाउं के किसानों का हाल देखिए गाउं-किसान सुमवार से शुक्रवार दोपहर बारा बजे सिर्फ डीडी किसान पर ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से स्वागत है मारे खास कारक्रों विचारवे मर्श में आज हम चर्चा कर रहे हैं मुनाफ़ की जैवे खेती के बारे में जैवे खेती अपना कर हमारे किसान कैसे अपना मुनाफ़ा बढ़ा सकते हैं इस पर आज हम चर्चा कर रहे हैं पर एक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि जैविक खेती में कीट और रोगों की आने की समभावना काफी कम हो जाती है जिससे हमारे किसानों की लागत में काफी कमी आ जाती है इस पर हमारे प्रगती शील किसान की हम राइल लेता है क्या कहींगे अब कीट भी। होता है, उसको चीडिया और चाओ से खाते है,100 में क्यांные को कमीकल क्या वाड़े कीट को नहीं, तो हम जाय। के अन्दर वो पावर बना लेता है, रख मरता में जाते हैं किया है। और मैं जैविक में जो भाई करना चाहते हैं या कर रहे हैं उसे एक सल और दूँगा वो सीजनल ही करें कई बार किसान क्या गलती करता है वो सीजनल की गोबी लगा दी वो कीट ज्याद आएंगे तो वो कामियाब नहीं हो पाते वो वहाँ पे मार खा जाते हैं तो सीजनल ही मतलब जो है लगाएं कोई भी सबजी है या कोई फरूट है उसको जो जो ना सीजनल करें और इसमें एक और बात है हमारे मित्तर कीट ज्यादा तर माशारी होते हैं और जब मित्तर कीट हम जब केमिकल से करते थे तो हमारी समझ में आया जो मित्तर कीट है वो उपर रहते हैं पत्तों की और जो हमारे जो दुसमन है वो छुपके रहते हैं क्योंकि वो उस मा सारी कीट से उनको डर लगता है जब हम सपरे करते तो मित्तर तो सारे मर जाते हैं क् पर हमारे दूसमन कुछ बच के रहा जाते हैं, उनका दूसमन जब खतम हो जाता है, तो फिर अच्छे से पनपते हैं और अच्छे से खेती को कराब करते हैं, तो इस तरह से ध्यान करना चीए किसान ने, क्योंकि जब हम, जो है, जैसे हमारे पास जो है, उसमें थ्रिफ्स की करके करेगा तो साइद मेरे ख्याल से भूत अच्छे से कर सकता कोई दिक्कत यहां पर नहीं आएगी लेकिन बस बात यहीं आ जाती है कि पहले यहां पर जानकारियां जरूर ले ले लें लगातार हम बात कर रहे हैं कि हमारे केसानों की लागत में कमी आएगी उनकी जो आमद देखे भारत सरकार की जो परकल्पना है कि हमारे किसानों की आये 2022 तक दोगनी हो जाए तो वो सिर्फ जैविक हैती नहीं में सारे जो भी हमारे किसान भाई लोग हैं उनकी आये दोगनी कैसे हो उसके लिए 3-4 फ्रंट पे हमारी भारत सरकार ने कुछ काम करना शुरू किया है उसमें वेलु एडिशन और मार्केटिंग इस पर जिस्से की मार्केट में ऐल्यू अकार वैलु इडिशन होगा और मार्केटिन दोग ऊच्छा निल पाएंगा मैया इंपुट कोस्ट कैसे कम हो और पोस्ट हार्वेस्ट मेनेजमेंट मतलब बहुत सारा जो किसान भाई लोग है उनको प्रॉलम यह होती है कि हार्वेस्टिंग करने के बाद में फसल को सुरक्षित रखना और उसको मार्केट तक ले जाना अपने आप में एक चैलेंज है तो पोस्ट हार्वेस्ट मेनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्षर हो और साथ की साथ में मार्केटिंग को अच्छा बनाने के लिए और उनको कलेक्टिव फार्मर्स जो हैं उनका किसी एक छोटे फार्मर का प्रॉडूस तो इतना ज्यादा नहीं होता है कि वो डिरेक्ट जाता है कि अगर मार्केट में उसका सही रेट चाहिए तो जैवी खेती में हम सर्टिफिकेशन की सुप्धा गवर्वर्मेंट ऑफ इंडिया प्रॉड़ाइट करा रही है फ्री ऑफकोस्ट परमपरागत क्रिशी विकासी योजना के अंतरगत और मिशन ऑर्गैनिक वेल्य फार्मर प्रोडूसर और्गैशन बनाने की कवायत शुरू हो गई है तो उससे भी किसान भाई लोग अपने जैविक उत्पात का सही मार्केट उनको मिल पाए और सही रेट में वो बेच पाएं और साथ की साथ में ब्रांडिंग पैकेजिंग इन सब के लिए भी हमारी स्क कीमों में प्रावदान है तो किसान भाई लोग इसका फाइदा उठा सकते हैं और जैविक खेती से करने से उनकी आय और उसके साथ की साथ में जो डाइवर्सिफिकेशन है कि सिर्फ खेती क्रॉप नहीं करना है साथ की साथ में जैसे आपको लाइव स्टॉक फार्मिंग है जो गाय पालन है, मुर्गी पालन है, हनी कलेक्शन है, वाइल्ड हार्वेस्ट कलेक्शन है तो इन सब को भी बढ़ावा दिया जा रहा है जिससे की खेती के साथ साथ और माद्यमों से भी उनकी आय बढ़ सके और हमारे किसान आर्थिक रूप से और भी जादा सशक्त हो सक तो देखे बहुत ही अच्छी जानकारी यहां पर दी है वंसल जी ने आई इसके साथ बढ़ लेते हैं और हमारे जो दो और विशेशके मौजूद हैं उनसे भी हम चर्चा कर लेते हैं डॉक्टर शिवे आप क्या कहना चाहेंगे हमारे किसानों को जैविक खेती के लिए किस तरह से वो इससे अपना करके लाभानवित हो सकते हैं हाँ देखिए किसान भाईयों को मैं यह कहना चाहूँ है जैविक खेती जो हमारी सबसे बड़ी बात यह कि मिट्टी की उर्वार सकती को बढ़ाती है तो यदि मिट्टी की स्वस्त रहेगी तो हमारा पैदावार भी अच्छा होगी और इसके साथ साथ जो हमारा उनका जो लागत आती है किसानों की वो भी कम हो जाएगी क्योंकि बजार पर कम निर्वर रहेंगे बाहर से नील आएंगे जो हो भी हमानी और पलाविनिंग है उन्ही से चलनी चपैर मुर्गी पालन करें इसा पर दूसरे उत्पाद उगाने वी बगर आतो हम यह कहते हैं और गनिक फार्मिंग आने वाले समय के लिए बहुत ही अच्छी पदती है और हरे किसान भाई और बहन को थोड़ी मात्रा में पूरी तरीके से नहीं अपना सकते हैं तो थोड़े शेतर पर जरूर अपना है और जो यह देख लें कि पहले उनकी मार्केट कहां करनी है और उसको कैसे सर्टिफाई करके बजार में लेके जाना इस चीज को जरूर धान र और यदी अपनाएंगे तो ज्यादे मुनाफ़ा होगा लागत भी कम हो जाएगी और बजार में उनको भाव भी अच्छा मिलेगा खाने वाला भी सुखी रहेगा जे बिल्कुल तो एक दूसरे से देखकर ही हाँ पर हमारे किसान भाई जादस जादस सीखते हैं तो ऐसे मैं सत्यवान जी से चाहूंगी मैं कि आपने जो सकरात्मक बदलाव अपनी खेती में देखा है उसका अनुभव देखते हुए आप हमारे किसानों को संदेश दे जै दूमक की पालन जो है सैद हमारा बोनस है और उससे जो पॉलीनेशन का काम होता है उससे 10 परशेंट से 15 परशेंट तो मेरी वैसे पैदावार बढ़ जाती है और अब मैंने जो एक कडमे जो है अलग अलग लोटरल में कहीं खरबूजा लगाया है कहीं करेला लगाया है तो उससे क्या है कि पैकेज का काम किया हमने जैसे ट्रांसपोर्ट का हमारा भी बचेगा या मतलब कंजूमर हमारे से लेने आता है तो एक दिन आएगा हम पांस तरह की सबजियां उसमें हरी मिर्ची पुदीना धनिया डाल के और उसको कहेंगे भी 800 रुपे का ही है दो दिन आ काफी किसान का ट्रांसपोर्ट का भी खचा या आने वाले का भी बच सकता है इससे भी अपनी आये जो हैसे गाएं है गोमुत्तर गोबर और उसका गोबर हम 10 रुपे किलो बेशते हैं किचन गार्डन वाले मेरे पास नर्सरी लेने आते हैं प्याज की नर्सरी का भी काम है तो वहाँ हम बेशते हैं और 10 रुपे किलो साथ-चाथ वो मेरे से गोबर भी लेके जाते हैं गोमुत्तर भी लेके जाते हैं तो इससे भी किसान अपनी आये को जो है ज़िए ज़ादा से ज़ादा हमारे किसान जैवे खेती को अपना यहीं जो बात है आज की चर्शा में उभर कर सामने आई है हमारे तीनों ही विशेशगे यही कहना चाहते हैं कि हमारे जादर से जादा किसा अगर जैविख खेती को अपनाएंगे तो ना वो केवल अपनी आई को दोगनी बल्कि तीन गुना चार गुना भी कर सकते हैं और उसके लिए जरूरी है कि आप अचानी की कोशिश करें और इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहूंगी हमारे तीनों ही विशेशगें का आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियां साचा कियें बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुडने के लिए तो बिल्कुल किसान भायों बहनों मुनाफे की जैविखेती है आपने आज समझ लिया जान लिया आप जरूरत है कि आप इसे आगे बढ़कर अपनाएं भी और इसे अपने लिए फायदेमंद बनाएं भी तो बस आज के इस अंक में इतना ही अगले सब्ताह मुलाकात होग हम विचारवे मर्श तब तक के लिए हमें दीजे जाज़त आपने रहे दूर दाशन के सान पर नमस्कार